Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 15 क्लास 9 geography का लास्ट चैप्टर का लास्ट वीडियो। तो इसी के साथ आपका ये आपका ये जो लास्ट वीडियो है, इसी के साथ आपकी नाइन्थ क्लास हो जाएगी समाप्त। तो चलिए बिना देरी के करते हैं स्टार्ट। 184 क्वेश्चन आपके हो चुके हैं, फोर्थ पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं और आपका ये फिफ्थ और लास्ट पार्ट होगा इस नाइन्थ क्लास का, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 185 नंबर क्वेश्चन, राजस्थान का कृषि के साथ पूरक व्यवसाय है। राजस्थान का कृषि के साथ पूरक व्यवसाय है। पूरक व्यवसाय क्या होता है? जो हम एक मुख्य व्यवसाय करते हैं उसके साथ किसी अन्य व्यवसाय को भी करते हैं तो वो उसका पूरक व्यवसाय कहलाता है। तो यहाँ पर जो राजस्थान का मुख्य व्यवसाय है वो क्या है? कृषि है, और उसके साथ जो पूरक व्यवसाय है वो क्या है? पशुपालन। और इसी वजह से राजस्थान का मुख-, जो मुख्य जो है कृषि प्रधान राज्य कहा जाता है। क्यों? क्योंकि कृषि इसका मुख्य आजीविका का साधन है। राजस्थान का कृषि जो है मुख्य आजीविका का साधन होने के कारण राजस्थान को कृषि प्रधान राज्य कहा जाता है और उसका जो पूरक व्यवसाय है वो पशुपालन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिट्टी के चार मुख्य घटक कौन-कौन से हैं? मिट्टी के जो चार घटक हैं वो जो मुख्य हैं वो कौन-कौन से हैं? तो मिट्टी चार घटकों से बनती है। पैतृक पदार्थ यानी जिससे वो निर्मित हो रही है, यानी वो चट्टानें जिनसे वो टूटकर बन रही है या फिर जो कारक हैं उनसे बन रही है। दूसरा जल, तीसरा वायु और चौथा ह्यूमस यानी जैविक अंश। ये सभी क्या हैं? ये मिट्टी के चार मुख्य घटक हैं। और मिट्टी क्या है? मिट्टी ठोस, द्रव और गैस का एक मिश्रण है। किसका मिश्रण है ये? मिट्टी ठोस, द्रव और गैस तीनों का ही मिश्रण माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की मिट्टी को रंग, गठन व उपजाऊपन के आधार पर कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? राजस्थान की जो मिट्टी है उसको रंग, पठन और उपजाऊपन के आधार पर कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? छह भागों में वर्गीकृत किया गया है। मरुस्थलीय, लाल पीली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, मिश्रित लाल मिट्टी, काली मिट्टी, काली कछारी मिट्टी, है ना, और कछारी मिट्टी, सॉरी, छह भागों में कौन कौन से वर्गीकृत किए गए हैं? मरुस्थलीय मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, मिश्रित लाल काली मिट्टी और काली और मिट्टी और कछारी मिट्टी। इस तरह ये टोटल कितनी है? ये छह मिट्टियों के तौर पर वर्गीकृत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मरुस्थलीय मिट्टी राजस्थान में किन स्थानों में मुख्यतः पाई जाती है? मरुस्थलीय जो मिट्टी है राजस्थान में किन स्थानों में पाई जाती है? तो मरुस्थलीय मिट्टी जो है पश्चिमी राजस्थान में मुख्यतः जालौर, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू और नागौर क्षेत्र में पाई जाती है। पश्चिमी राजस्थान में मुख्यतः जालौर, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, नागौर आदि में ये पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मरुस्थलीय मिट्टी की मुख्य विशेषताएं हैं। मरुस्थलीय जो मिट्टी है उसकी मुख्य विशेषताएं कौन सी हैं? कम उपजाऊ होती हैं, लवणता अधिक होती है, पवनों द्वारा स्थानांतरित होती रहती है। तो आपको सुना है रेत के टीले इधर से उधर ट्रांसफर होते रहते हैं और जल धारण करने की क्षमता की बहुत कमी होती है। जल धारण करने की क्षमता बहुत कमी होती है, कम उपजाऊ होती है, लवणता की अधिकता होती है, पवनों द्वारा स्थानांतरित होती है। तो ये क्या है? मरुस्थलीय मिट्टी की ये मुख्य विशेषताएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरुस्थलीय मिट्टी की निर्मित होने के कारक हैं। मरुस्थलीय जो मिट्टी है उसके निर्मित होने के मुख्य कारक क्या हैं? तो उसके मुख्य कारक हैं अधिक तापांतर व भौतिक अपक्षय। अधिक तापांतर यानी दिन में जो टेम्परेचर होता है बहुत ज़्यादा होता है और रात में बहुत कम होता है, तो ये ताप का जो अंतर है वो अधिक तापांतर है और भौतिक अपक्षय, ये दो मुख्य कारक हैं मरुस्थलीय मिट्टी के निर्मित होने के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाल पीली मिट्टी राजस्थान में किन स्थानों में मुख्यतः पाई जाती है? लाल पीली जो मिट्टी है राजस्थान में मुख्यतः किन स्थानों में पाई जाती है? तो ये पाई जाती है सवाई माधोपुर, सिरोही, राजसमंद, उदयपुर, भीलवाड़ा जिलों के पश्चिमी भाग में मुख्यतः पाई जाती है। ये कहाँ पाई जाती है? लाल पीली मिट्टी सवाई माधोपुर, सिरोही, राजसमंद, उदयपुर और भीलवाड़ा क्षेत्रों में ये मुख्यतः जो इनके पश्चिमी भाग हैं उनमें मुख्यतः ये पाई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाल पीली मिट्टी की मुख्य विशेषताएं हैं। लाल पीली मिट्टी की जो मुख्य विशेषताएं हैं वो क्या हैं? कम उपजाऊ होती है, चूना व नाइट्रोजन की कमी होती है और लौह अंश इसमें अधिक होता है। देखिए जब लाल मिट्टी अपना कलर दिखाए तो आप समझ जाइएगा कि उसमें लौह तत्व की अधिकता है, चाहे वो कहीं पे भी हो, है ना, चाहे वो लेटराइट मिट्टी हो, चाहे वो लाल मिट्टी हो, चाहे वो लाल पीली मिट्टी हो, तो हर स्थिति में लौह अंश की वहां पर अधिकता पाई जाएगी। कम उपजाऊ, चूना व नाइट्रोजन की कमी और लौह अंश की अधिकता, ये लाल पीली मिट्टी की मुख्य विशेषताएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाल जो पीली मिट्टी है उसका निर्माण किस प्रकार के शैलों के विखंडन स्वरूप होता है? लाल पीली जो मिट्टी है उसका निर्माण किस प्रकार की शैलों के विखंडन, शैल का मतलब चट्टाने, चट्टानों के विखंडन स्वरूप होता है। तो उसका ग्रेनाइट, सिस्ट, निस चट्टानों द्वारा इसका विखंडन होकर लाल पीली मिट्टी का निर्माण होता है। ग्रेनाइट, सिस्ट, निस चट्टानों द्वारा लाल पीली मिट्टियों का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाल पीली मिट्टी किस फसल के लिए उपयुक्त होती है? लाल पीली जो मिट्टी है वो किस फसल के लिए उपयुक्त होती है? तो लाल पीली मिट्टी जो है मूंगफली और कपास के क्षेत्र के लिए उपयुक्त मानी जाती है। ठीक है, लाल पीली मिट्टी किसके लिए मानी जाएगी? मूंगफली और कपास के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेटराइट मिट्टी राजस्थान में किन स्थानों में मुख्यतः पाई जाती है? लेटराइट जो मिट्टी है राजस्थान में किन स्थानों में पाई जाती है? लेटराइट मिट्टी के बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। लेटराइट मिट्टी अनुपजाऊ होती है और ये सामान्य तौर पर बहुत ज़्यादा पथरीली हो जाती है, है ना। अधिक वर्षा क्षेत्रों में पाई जाएगी। तो ये कहाँ पर पाई जाती है? डूंगरपुर, उदयपुर के मध्य व दक्षिणी भागों एवं दक्षिणी राजसमंद जिले में ये सामान्य तौर पर देखने को मिलती है। ठीक है, डूंगरपुर, उदयपुर के मध्य दक्षिण भागों एवं दक्षिण राजसमंद जिले में ये देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेटराइट मिट्टी का निर्माण किस प्रकार की चट्टानों के विखंडन के फलस्वरूप होता है? लेटराइट जो मिट्टी है उसका निर्माण किस प्रकार की चट्टानों के विखंडन के फलस्वरूप होता है? तो ये आपकी स्फटिकीय और कायांतरित जो चट्टानें हैं उनके विखंडन से इनका निर्माण होता है। स्फटिकीय व कायांतरित जो चट्टानें होती हैं उनके विखंडन से लेटराइट मिट्टी का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेटराइट मिट्टी की मुख्य विशेषताएं हैं। लेटराइट मिट्टी की मुख्य क्या विशेषताएं हैं? लेटराइट मिट्टी में लौह तत्व के कारण रंग लाल होता है इनका, और नाइट्रोजन व फास्फोरस तत्वों की कमी होती है। नाइट्रोजन व फास्फोरस तत्वों की कमी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेटराइट मिट्टी में किस प्रकार की खेती की जाती है? लेटराइट जो मिट्टी है उसमें किस प्रकार की खेती की जाती है? तो यहाँ पे गन्ना, मक्का, चावल इस प्रकार की खेती सामान्य तौर पर की जाती है। गन्ना, मक्का, चावल जैसे फसलों की यहाँ पर खेती की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिश्रित लाल व काली मिट्टी राजस्थान में किन स्थानों में मुख्यतः पाई जाती है? मिश्रित लाल व काली मिट्टी राजस्थान में किन स्थानों में मुख्यतः पाई जाती है? तो मिश्रित लाल व काली बांसवाड़ा, पूर्वी उदयपुर, डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा जैसे क्षेत्रों में मिश्रित लाल व काली मिट्टी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिश्रित लाल व काली मिट्टी की मुख्य विशेषताएं हैं। मिश्रित लाल व काली मिट्टी की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? तो उपजाऊ होती है, चीका की अधिकता होती है, चूना, नाइट्रोजन, फास्फोरस की कमी होगी इसमें और पोटास पर्याप्त मात्रा में इसमें अवेलेबल होता है। उपजाऊ होती है मिश्रित लाल व काली मिट्टी, चीका की अधिकता होती है इसमें है, चूना पत्थर इसमें, नाइट्रोजन और फास्फोरस इन तीनों की इसमें कमी पाई जाती है और पोटास जो होता है वो इसमें पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिश्रित लाल व काली मिट्टी किस प्रकार की फसलों के लिए उपयुक्त है? मिश्रित लाल व काली मिट्टी किस प्रकार की फसलों के लिए उपयुक्त है? तो ये कपास, गन्ना और मक्का जैसी फसलों के लिए उपयुक्त मानी जाती है। मिश्रित लाल व काली मिट्टी किसके लिए उपयुक्त मानी जाती है? कपास, गन्ना और मक्का जैसी फसलों के लिए उपयुक्त मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली मिट्टी राजस्थान में किन स्थानों में मुख्यतः पाई जाती है? काली मिट्टी जो है राजस्थान में किन स्थानों में मुख्यतः पाई जाती है? तो काली मिट्टी राज्य के दक्षिणी पूर्वी जिलों कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़ जैसे क्षेत्रों में ये ज्यादातर पाई जाती है। काली मिट्टी राजस्थान में राज्य के दक्षिणी पूर्वी जिलों कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़ जैसे जिलों में ये मुख्यतः पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली मिट्टी की मुख्य विशेषताएं हैं। काली मिट्टी की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? ये चीका प्रधान दोमट मिट्टी है, कैल्शियम और पोटास पर्याप्त मात्रा में इसमें होता है, नाइट्रोजन की कमी होती है और उपजाऊ मिट्टी ये होती है। ठीक है, ये उपजाऊ मिट्टी है, चीका प्रधान दोमट मिट्टी है, कैल्शियम और पोटास की इसमें पर्याप्त मात्रा होती है और नाइट्रोजन की इसके अंदर कमी होती है। तो ये ऐसी मिट्टी कैसी होती है? काली मिट्टी की सभी विशेषताएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली मिट्टी में कौन सी व्यापारिक फसलों का उत्पादन किया जाता है? काली मिट्टी जो होती है उसमें कौन सी व्यापारिक फसलों का निर्माण किया जाता है, उत्पादन किया जाता है? तो आप जानते हैं गन्ना, धनिया, चावल और सोयाबीन जैसी फसलों का यहाँ पर पैदावार की जाती है। गन्ना, धनिया, चावल और सोयाबीन जैसी व्यापारिक फसलों का उत्पादन यहाँ पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कछारी मिट्टी राजस्थान में किन स्थानों में मुख्यतः पाई जाती है? कछारी मिट्टी राजस्थान में किन स्थानों में मुख्यतः पाई जाती है? तो राज्य के उत्तरी पूर्वी जिलों में गंगानगर, हनुमानगढ़, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, दौसा, जयपुर और टोंक जैसे क्षेत्रों में कछारी मिट्टी पाई जाती है। राज्य के उत्तरी व पूर्वी जिलों में जैसे गंगानगर, हनुमानगढ़, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, दौसा, जयपुर और टोंक जैसे क्षेत्रों में कछारी मिट्टी राजस्थान में देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कछारी मिट्टी की मुख्य विशेषताएं हैं। कछारी मिट्टी की जो मुख्य विशेषताएं हैं वो क्या हैं? कछारी मिट्टी हल्के भूरे लाल रंग की होती है, रेतीली होती है, दोमट व उपजाऊ होती है, चूना पत्थर, फास्फोरस, पोटास व लोह पर्याप्त मात्रा में होता है, नाइट्रोजन की इसमें कमी पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कछारी मिट्टी में मुख्यतः किन फसलों का उत्पादन किया जाता है? राजस्थान में जो कछारी मिट्टी है उसमें मुख्यतः किन फसलों का उत्पादन किया जाता है? तो गेहूं, सरसों, कपास और तंबाकू आदि की फसलें यहाँ पर सामान्यतः की जाती हैं। गेहूं, सरसों, कपास और तंबाकू आदि जो फसलें हैं वो कछारी मिट्टी में मुख्यतः की जाती हैं। तो इस तरह बच्चों आपकी क्लास नाइन्थ का ये लास्ट चैप्टर का लास्ट पार्ट भी होता है समाप्त। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।